नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। मैं हूं आपके साथ प्रतीक्षा। आज वर्तमान देश की या समाज की या भविष्य की बात करें तो हर व्यक्ति अपनी ज़िंदगी का जो सबसे महत्वपूर्ण पहलू होता है वो होता है उसका करियर, वो होता है उसका जॉब। इसी के सिलसिले में उसकी स्टडीज़ भी होती है, इसी के सिलसिले में वो अध्ययन अध्यापन पूरा करता है, इसी के सिलसिले में वो आ, स्किल को अपनी डेवलप करता है कि उसे किस विधा में जाना है, कहाँ पहुँचना है, कैसे पहुँचना है। एक उम्र आती है जिसमें बड़ा कंफ्यूजन सा बच्चों के फ़िलहाल जीवन में होता है, या वो जो अपने करियर को लेकर थोड़े कॉन्शियस होते हैं उनके लिए थोड़ी सी परेशानी होती है कि वो किस तरफ जाएं और कैसे जाएं। यानी उन्हें काउंसलिंग इस तरीके की मिले ताकि वो ये समझ पाएं कि उनके भीतर ऐसा क्या है जिसको वो डेवलप करें, अपना करियर चुने और जॉब की तरफ बढ़ें। ऐसी ही कुछ समस्याओं का समाधान कैसे होगा, इसके लिए समाज के कुछ ऐसे लोग हैं जो कि उन स्टूडेंट्स को, उन बच्चों को मुफ्त में ये काउंसलिंग देते हैं, ये सुझाव देते हैं, ये तरीका समझाते हैं कि कैसे वो किस दिशा में जाए। ऐसी ही एक संस्था है जो ये काम करती है, Devalya Education. आज हम Devalya Education के ही जो ट्रस्टी हैं, जो ओनर हैं, उनसे हम आपकी मुलाकात करवाएंगे और तमाम वो छात्र जो अपने करियर को लेकर परेशान हैं, किस दिशा में जाना है, उनकी काउंसलिंग को लेकर जो परेशानी है, वो तमाम परेशानी आज आपकी हल हो जाएगी। तो आप आज बैठ जाइए और हमारे साथ सिर्फ और सिर्फ हमारा ये कार्यक्रम देखिए, जिससे कि आपकी आने वाली जो भी परेशानी करियर से जुड़ी हुई है वो निश्चित तौर पर हल होगी। आइए अब ज़रा हम Devalya Education से जुड़े हुए जो शख्स हमारे साथ बैठे हैं उनसे आपकी मुलाकात करवाती हूँ और आपके सवालों का सारा जवाब आज यहीं मिलेगा और इन्हीं से मिलेगा। स्वागत आपका शिव जी, बहुत धन्यवाद। बहुत अच्छा प्रयास होता है इस तरीके का कि आप डिजिटल की दुनिया में और वो स्टूडेंट्स जो परेशान हैं, वो युवा जो परेशान हैं कि आखिर वो किस तरफ जाएं, इस तरीके का जो स्टेप आपने लिया है, जो कदम आपने उठाया है, निश्चित तौर पर वो सराहनीय है। Devalya Education कैसे काम करता है, क्या कुछ उसकी जो बेसिक जो अच्छाइयाँ हैं, या यूँ कहें कि जो स्टूडेंट्स आपकी तरफ आकर्षित हों, क्या कुछ Devalya Education के पास है?
देखिए, हम लोगों ने Devalya Education को करीब 10 साल पहले एस्टेब्लिश किया गुड़गांव से। आ, कई साल हमने इसको चलाया फेस टू फेस मॉडल में और हमें ये महसूस हुआ कि क्योंकि स्टूडेंट सेगमेंट बहुत बड़ा है और हमारे दूर दराज गांवों तक फैला हुआ है। हमारा देश जो है किसान प्रधान देश है और उन सब तक अच्छी सुविधाएं पहुंचाना बड़ा मुश्किल है। सरकार अपने लेवल पे प्रयास तो करती है। Digital इंडिया एक कॉन्सेप्ट रिसेंटली लॉन्च हुआ, तो हमने सोचा कि हम भी अपनी तरफ से इसमें इनिशिएटिव लें। तो करीब तीन साल पहले हमने ये स्टार्ट किया था, जिसमें हम काफ़ी सारे लेक्चर्स एजुकेशन के, स्किल के, जिससे बच्चों को एम्प्लॉयमेंट मिले, राइट काउंसलिंग मिले, ये हम लोगों ने लॉन्च किया। तो हमने एक free education पोर्टल लॉन्च किया जो devalya online के नाम से है, जिसमें हमने सैकड़ों तरह के वीडियोस डाले, चाहे वो एकेडमिक एजुकेशन के हों जिससे बच्चों को अच्छे टीचर्स नहीं मिल पाते, जिसके अंदर स्किल बेस्ड एजुकेशन है, कॉम्पिटिटिव एग्जाम, आजकल हमारे एसएससी, बैंकिंग, इस तरह के बहुत एग्जाम्स हैं, बच्चों को छोटी छोटी स्किल्स नहीं आती हैं, एक्सेल नहीं आता है उनको, पावर पॉइंट नहीं आता है, इंग्लिश कम्युनिकेशन स्किल्स नहीं आती हैं, तो ऐसे हमने तमाम, बिल्कुल, तो वो उनके एकेडमिक पर्पज़ के लिए भी काम आती हैं और उनके एम्प्लॉयमेंट में भी काम आती हैं।
जो उनके फ्यूचर के लिए ज़रूरी चीज़ें हैं,
तो हमने वो इनिशिएटिव, और हमें पता है कि हमारा देश उतना अफोर्ड नहीं कर सकता, हम हमारे बहुत सारे लोग, तो इसलिए हम लोगों ने वो पोर्टल वीडियो लेक्चर्स इसके ऊपर एक पोर्टल पे डाले हैं और वो पूरे देश के लिए फ्री हैं। और करीब करीब अभी कुछ समय में ये करीब पचास हज़ार के आसपास यूज़र ऑलरेडी इसके ऊपर हैं और इसका बेनिफिट ले रहे हैं।
बन चुके हैं। जी जी। जिस तरीके से Devalya Education काम करता है वो तो अभी आपको शिवजी ने बताया है। देखिए, बेसिकली जो सरकार की रिक्वायरमेंट है वो ये कि डिजिटली लोगों को इतना ज़्यादा मैच्योर किया जाए, इतना ज़्यादा परिपक्व किया जाए ताकि उन्हें अपने मोबाइल में, अपने इंटरनेट में, अपने लैपटॉप में ही जो भी परेशानी उनकी है उससे वो उभर सकते हैं। स्टूडेंट्स जो होते हैं उन्हें निश्चित तौर पर थोड़ी सी परेशानी ज़रूर होती है। युवा ये भी सोचते हैं कि आखिरकार किस दिशा में जाएं और अगर उनकी क्वायरीज हैं, उनके सवाल हैं, तो वो सवाल कहाँ हल हो। Digital इंडिया एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पर आप आपके पास जो मोबाइल है आप उससे ही तमाम जानकारियां ले सकते हैं और Devalya Education ऐसा ही एक प्लेटफॉर्म है जहां आपके या स्टूडेंट्स के उन तमाम सवालों का जवाब देता है। एक और बात यहां पर कहना बहुत लाजमी हो जाता है, वो ये कि अगर कोई युवा अपने भविष्य की ओर देख रहा है तो पहले वो चाहता है कि वो स्किल्ड हो, उसके बाद वो चाहता है कि वो करियर कौन सा चुने और उसके बाद उस नंबर आता है जॉब का। यानी कि रोजगार में जाने से पहले इंसान या युवा किस तरीके से स्किल्ड हो, ये उसकी पहली प्राथमिकता है। और जिस तरीके से शिवजी अभी हमारे इंटरव्यू सेशन से पहले उनसे एक इनफॉर्मल बातचीत हो रही थी तो उन्होंने कहा कि उनकी यही कोशिश है कि स्किल को डेवलप किया जाए। Devalya Education शिवजी क्या Skill Development के लिए करता है? क्योंकि एक स्टेप होता है, आप पहले स्किल्ड होंगे, करियर के लिए सोचेंगे, तब हम जॉब के तरफ बढ़ेंगे। तो ये Devalya Education स्किल के लिए क्या कुछ करता है?
जी देखिए, जैसे हमारे देश में तीन मेजर स्ट्रीम्स हैं, एक कॉमर्स स्ट्रीम है, एक साइंस स्ट्रीम है, नॉन मेडिकल मेडिकल स्ट्रीम है, और बाकी हमारे बहुत सारे आर्ट्स रिलेटेड एक्टिविटीज़ हैं।
आर्ट्स के स्ट्रीम जी।
तो जब बच्चे उनसे ग्रेजुएशन करते हैं और पोस्ट ग्रेजुएशन करते हैं, उसके बाद जब वो एम्प्लॉयमेंट में जाते हैं तो वहाँ एम्प्लॉयमेंट मिलती नहीं उनको। क्यों? क्योंकि उन्होंने एकेडमिक पढ़ा होता है।
ये हमारा सिस्टम इस तरह का है कि हमारे को एकेडमिक नॉलेज तो मिलती है स्कूल से, कॉलेज से, पर स्किल की नॉलेज नहीं मिलती है।
लेकिन स्किल की डेवलपमेंट नहीं।
साथ साथ बहुत सारे बच्चे ऐसा कैरियर चूज़ कर लेते हैं जो जिसके लिए वो बने भी नहीं होते हैं। तो उस वजह से क्या होता है कि बाद में जब वो ग्रेजुएशन, पोस्ट ग्रेजुएशन कर लेते हैं तो उन्हें पता भी नहीं पड़ता कि वो उसके लिए बने नहीं थे और वो वो हतोत्साहित हो जाते हैं। तो हम लोग क्या करते हैं, राइट गाइडेंस देते हैं बच्चों की तुम किस चीज़ के लिए बने हो। साथ साथ हम ये भी बताते हैं कि आपके लिए रिक्वायरमेंट किस चीज़ की है। फॉर एग्जाम्पल, जैसे मैं फाइनेंस फील्ड से हूँ, एक चार्टर्ड अकाउंटेंट हूँ, मुझे पता है बहुत सारे बच्चे कॉमर्स ग्रेजुएट, बीबीए, एमबीए करने के बाद भी उनको बेसिक अकाउंटिंग की एंट्रीज नहीं आती हैं। तो जब वो सीख जाते हैं, एक्सेल नहीं उनको नहीं आता है, टैली जैसे सॉफ्टवेयर नहीं आता है, वो जो कि शॉर्ट टर्म में सीखा जा सकता है, अगर वो सीख जाएं तो एम्प्लॉयमेंट की एम्पल अपॉर्चुनिटीज़ हैं। इसी तरह से बाकी स्किल्स हैं। फॉर एग्जांपल इंजीनियरिंग के बहुत सारे बच्चे हैं, उनको फोटोशॉप नहीं आता, ऐसी बहुत सारी छोटी छोटी चीज़ें हैं, प्रोग्रामिंग नहीं आती है, लाइव एनवायरनमेंट में काम करने को नहीं मिलता। तो हम वो सारी स्किल्स उनको अवेलेबल कराते हैं, उनको गाइड करते हैं कि आप किस चीज़ के लिए बने हैं, और साथ साथ हम उनको एम्प्लॉयमेंट में भी हेल्प करते हैं। तो हमारा जो पूरा मॉडल है वो एजुकेशन टू एम्प्लॉयमेंट कंप्लीट है, education, skill, right guidance and then employment.
एक जो सर्कल है वो उससे पूरा होता है।
Yes
देखिए, देश की जो सबसे बड़ी समस्या है वो सिर्फ और सिर्फ रोजगार और उससे जुड़े हुए जितने भी काम, बिजनेस, व्यापार हैं वो है। जिस तरीके से अभी शिवजी ने कहा, ये निश्चित तौर पर ये बड़ी अच्छी बात है कि इस तरीके के Skill Development करने के लिए इन्होंने आगे बढ़कर Digital इंडिया का जो एक संकल्प प्रधानमंत्री ने लिया था, Digital इंडिया का संकल्प जो देश की सरकार ने लिया था, उसमें अपना सहयोग कर रहे हैं। जिस तरीके से अभी शिवजी ने कहा कि अकेडमिक पढ़ाई करने के बाद आप किस दिशा में जाएं, ये एक निश्चित उम्र में सबसे ज़्यादा परेशानी का वक्त होता है और उसी वक्त आपको अपने भीतर के उस जो आपके गुण हैं जिससे आप अपने रोजगार तक पहुंच सकते हैं, उसे पहुंचने का, उसे समझने का वक्त होता है। अगर मैं सही हूं तो बिल्कुल, क्योंकि एकेडमी के बाद बच्चों को बड़ा कंफ्यूजन होता है कि वो किस लिए बने हैं।
जी जी जी।
कभी कहते हैं कि हम ये करेंगे, कभी कहते हैं हम वो करेंगे। उसके लिए उनको वो पीरियड किस तरीके से, उससे कैसे उभरा जाए?
हम लोगों ने Digital इंडिया के माध्यम से और Digital इनिशिएटिव के माध्यम से हम लोगों को बोला है कि आप हमारे मोबाइल पर व्हाट्सएप भेज सकते हैं, एसएमएस कर सकते हैं, हमारे facebook पेज पर लिख सकते हैं, और हमारी counselling team free of cost available है जो उनको गाइड करेगी टेलीफोनिकली, ताकि उनको ट्रैवल ना करना पड़े। और ये पूरे इंडिया में वो कहीं से भी हमारे को संपर्क कर सकते हैं। जब हम उनका, हम लोगों का बैक एंड वर्क काफ़ी स्ट्रॉन्ग है जिससे हम आइडेंटिफाई कर पाते हैं कि ये स्टूडेंट किसके लिए, वो हम टेलीफोनिकली उसको गाइड करते हैं। अगर वो पर्सनली मिलना चाहे तो वो भी हमारे पास फैसिलिटी है, बट कंसीडरिंग कि इतना सारा जोग्राफिकल एरिया है उसको कवर करना बड़ा मुश्किल है। तो डिजिटली हम ज़्यादा लोगों तक पहुंच सकते हैं, डिजिटली ज़्यादा लोग हम तक पहुंच सकते हैं। फिर हम उनको ऑनलाइन सर्विसेज ही ऑफर कर देते हैं जिसके थ्रू वो स्किल्स अपग्रेड कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल पूरा इंग्लिश, हमारे देश में इंग्लिश बहुत बड़ा मुद्दा है कि जहाँ भी जाते हैं इंग्लिश नहीं आती है, बेसिक एटिकेट्स नहीं आती है, बिहेवियर स्किल्स नहीं आती है, ड्रेसिंग सेंस नहीं आता, वो सारा हमने रिकॉर्ड करके अपने फ्री वेब पोर्टल पर डाल दिया है।
जी। एक डेवलपमेंट का जो पूरा वो जी।
यस, एग्जैक्टली एग्जैक्टली। इसी तरह से M S Excel, M S Office, इस तरह के सारे हमने रिकॉर्डिंग्स करके फ्री पोर्टल पे डाल दिए हैं। बेसिक अकाउंटिंग की नॉलेज सब फ्री पोर्टल पे डाल दी है। टैक्सेशन, जैसे आजकल जीएसटी एक मुद्दा है, हमने जीएसटी की बेसिक नॉलेज उस पूरे पोर्टल पे डाल दी है। तो ऐसे हमने एकेडमिक कोर्सेज, बच्चों को मैथ्स एक बहुत बड़ा सब्जेक्ट लगता है, तो मैथ्स के हमने बहुत सारे वीडियोस, पूरा कंप्लीट सिलेबस एनसीईआरटी बेस उठा के पूरा रिकॉर्ड करके अच्छे टीचर्स के द्वारा सब फ्री ऑफ कॉस्ट साइट पे डाल दिया है। साथ साथ हम लोग एम्प्लॉयमेंट में भी बहुत सपोर्ट करते हैं। हम लोगों ने एक इनिशिएटिव लिया है जिसके अंडर हम बच्चों को पिक करते हैं और इंडस्ट्री से कनेक्ट करा देते हैं और इंडस्ट्री उनको एज ए ट्रेनिंग ले लेती है, एंड देयर आफ्टर उनको प्रैक्टिकल एक्सपोजर के बाद या तो विद इन द कंपनी या आउटसाइड उनको एक्सपोजर मिल जाता है।
यानी उतने पीरियड में उन्हें एटलीस्ट ट्रेनिंग तो मिल जाती है।
यस यस।
बिल्कुल।
तो हम लोगों ने काफ़ी इंडस्ट्री से रिक्वेस्ट की कि आप हमारे थ्रू जो बच्चे आए उनको आप एज ए ट्रेनिंग ले लीजिए, जिससे आपकी कॉस्ट भी कम होगी, प्लस उनको एक्सपोजर मिल जाएगा, और उनमें से भी जो बेस्ट बच्चे परफॉर्म करेंगे उनको आप अपने यहाँ रख सकते हैं। तो वो इनिशिएटिव हमारा काफ़ी अच्छा चल रहा है।
वो एम्प्लॉयमेंट का जो परेशानी है उसमें भी शायद थोड़ा सा उसमें भी
प्लस उनको हायरिंग की कॉस्ट बच जाती है कंपनीज को। तो इस तरह के तमाम इनिशिएटिव्स हम लोग ले रहे हैं और डिजिटल इसलिए लेना पड़ रहा है क्योंकि कम समय में ज़्यादातर लोगों तक पहुंचने का ये सबसे अच्छा माध्यम है।
सबसे अच्छा माध्यम है। और प्रधानमंत्री जब गवर्नमेंट में आए, सत्ता में आए 2014 में, तो उन्होंने सबसे पहले अपनी जो महत्वाकांक्षी योजना बताई वो Digital इंडिया ही बताई थी। और Digital इंडिया का जो बखूबी इस्तेमाल है वो शिव जी कर रहे हैं, वो Devalya Education कर रहा है। Devalya Education तक आप किस तरीके से पहुंच सकते हैं, facebook, Twitter, व्हाट्सएप के जरिए, इसके लिए आप हमारे स्क्रीन पर डिटेल्स जो चल रही है उसको ज़रूर देखिए, उससे कांटेक्ट करिए। लेकिन उसके अलावा भी शिव जी इस तरीके से आप तक वो जानकारी भी पहुंचाएंगे कि आखिरकार उनकी वेबसाइट्स किस तरीके से काम करती है, facebook, Twitter और व्हाट्सएप सोशल मीडिया के जो और दूसरे माध्यम हैं, कैसे आप उन तक पहुंच सकते हैं। Devalya Education कहाँ कहाँ है, आपकी कितनी वेबसाइट्स काम करती है और किस तरीके से एक नॉर्मल स्टूडेंट अगर अपनी क्वारी है उसकी तो वो आपके साथ जुड़ सकता है।
इसका सबसे आसान तरीका है, हमारी वेबसाइट है devalya online dot com, D E V A L Y A online dot com. इस पर जाके आप अपने मोबाइल से, अपने टैब से, अपने कंप्यूटर से लॉगिन कर सकते हैं, सब फ्री है। उससे के अंदर आपको सारे तमाम courses, academic, professional, competitive, skill based सब अवेलेबल हैं। आप जो आपको पसंद हो, जो आपके रिलेवेंट हो, वो आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। साथ साथ हमारा एफ बी पेज है Devalya digital education. F B page पर अगर आप अपनी रिक्वेस्ट सबमिट करते हैं कि मेरे को ये प्रॉब्लम है, ऐसे ऐसे इश्यूज़ हैं मेरे को, तो हमारी टीम यहाँ से सपोर्ट करती है, ऑनलाइन आपको रिस्पॉन्स देती है। साथ साथ हम आप हमारे को कॉल कर सकते हैं, हमारा नंबर भी है, अवेलेबल है, उस नंबर पर अगर आप कॉल करेंगे तो आपको रिस्पॉन्स मिलेगा। तो इसके साथ साथ हम लोगों ने एक और इनिशिएटिव लिया कि हमने लाइव क्लासेस दे रहे हैं। तो कई बार हम लोग स्केड्यूल्ड लाइव क्लासेस ऑफर करते हैं कि फॉर एग्जांपल एक्सेल सिखाया जा रहा है, इंग्लिश की ये पर्सनल क्लास दी जा रही है, स्पेसिफिक क्लास दी जा रही है, तो उस पर आप लाइव जुड़ सकते हैं हमारे साथ। तो ये सारे तमाम डिजिटल वेज हैं जिसके थ्रू हमसे जुड़ा जा सकता है और आसानी से आप आगे बढ़ सकते हो। आपको जॉब चाहिए, आप हमारे को रिज्यूमे भेज सकते हैं, हमारा ईमेल आईडी है, आप उस पर भेजिए, हम रिलेवेंट कंपनी से आपको कनेक्ट कराएंगे। तो ज़्यादातर काम हम लोग डिजिटली कर रहे हैं और जिसे पर्सनल संपर्क की बहुत कम आवश्यकता होगी। तो होपफुली ये पसंद आएगा हमारे देश के युवाओं को। और कैरियर काउंसलिंग पे हमारा विशेष फोकस है, क्योंकि अगर वो आइडेंटिफाई कर पाएंगे कि उनके लिए क्या ठीक है तो उनका आधे से ज़्यादा काम आसान हो जाएगा।
बिल्कुल, और एम्प्लॉयमेंट फॉर ऑल इस मोटिव के साथ शिवजी आगे बढ़ रहे हैं और Devalya Education आगे बढ़ रहा है। लेकिन वाकई में इस तरीके के जो लोग होते हैं वो समाज के लिए, देश के लिए कुछ सराहनीय काम कर रहे होते हैं, उनसे प्रेरणा लेकर दूसरे लोग कैसे आगे बढ़े, आइए जरा अब शिवजी से उस विषय में भी जानते हैं। आप जिस तरीके का काम आप कर रहे हैं, निश्चित तौर पर ये एक बहुत ही डिजिटल इंडिया के साथ काम करने के लिए आप एक सहयोग दे रहे हैं समाज को, सरकार को। अगर आपकी तरह और लोग इससे जुड़ना चाहें या बहुत से ऐसे टीचर्स हैं जो वो चाहते हैं कि वो फ्री ऑफ कॉस्ट एजुकेट करें उन बच्चों को जिन्हें ज़रूरत है, कहाँ से आपने ये स्टेप या यूँ कहें कि इसकी यात्रा शुरू की, Devalya Education कहाँ से शुरू हुआ, कैसे आपके दिमाग में आया कि इस तरीके के स्टेप लेना चाहिए जिससे कि लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा फायदा हो?
जैसा मैंने कहा कि हमने 10 साल पहले ही शुरू किया था एजुकेशन का, और हम लोग सीए जैसे कोर्सेज कराते रहे हैं। इतना मुश्किल कोर्स हम लोग कराते हैं, मैं खुद चार्टर्ड अकाउंटेंट हूँ तो मुझे पता है कितना मुश्किल जर्नी है। उस दौरान हमें ऐसे बहुत सारे बच्चे मिले जो गलती से इस कोर्स में आ गए, या तो फ्रेंड्स के इन्फ्लुएंस में या फैमिली के प्रेशर में, उनकी इच्छा नहीं थी, और बाद में उन्होंने बहुत स्ट्रगल की।
जिनकी इच्छा नहीं थी।
तो हम लोगों को बड़ा दुख हुआ ये देख के कि ऐसा क्यों है। प्लस जो काफ़ी सारे बच्चे हमारे पास आते थे उन लोगों को बहुत सारे बेसिक चीज़ों की कमी थी। फिर जब वो बच्चे आगे गए कैरियर में तो पता पड़ा कि उनको जॉब्स नहीं मिल रहे हैं। क्यों नहीं मिल रहे? क्योंकि उनको स्किल्स नहीं है। तो सारा एकेडमिक सब रहा स्टडी के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो उसको देख के हम लोगों को लगा कि हमारे देश में बहुत ज़रूरत है। प्लस स्कूलों में जाने का मौका मिलता है, वहाँ देखा कितना इग्नोरेंस है। मैं ये बात बड़ी हम, हमली कहना चाहता हूँ कि बहुत सारे स्कूल्स उन्होंने हमें एंटरटेन नहीं किया। उन्होंने हमने कहा कि हम फ्री काउंसलिंग ऑफर करना चाहते हैं, हम बच्चों को गाइड करना चाहते हैं, they did not entertain us. उन्होंने हमारे को अलाउ नहीं किया कि हम
हाँ, मेरा अगला सवाल यही होगा कि इस तरीके के स्टेप में बहुत नुकसान भी उठाना पड़ता है कई बार। जैसे अभी आप कह रहे हैं कि स्कूल्स ने अलाउ नहीं किया, जब आप फ्री ऑफ कॉस्ट की बात करते हैं तो हम जिस देश में रहते हैं वहाँ ये फ्री ऑफ कॉस्ट मतलब कि कुछ मज़ा नहीं आएगा, इस तरीके की सोच के साथ हम आगे बढ़ते हैं।
देखिए, हमारा देश गरीब देश है, डेवलप हो रहा है, बहुत सारे लोग एजुकेशन अफोर्ड नहीं कर सकते हैं। जहाँ जहाँ हमारे पास चॉइस आती है पैसा खर्च ना करने की, वहाँ हम नहीं करते। बेसिक एजुकेशन दिलाना मजबूरी है, सरकार भी बहुत इनिशिएटिव लेती है। प्लस मेरा एक और मानना है कि हर किसी को एक शुरुआत करनी पड़ती है।
जब मैंने ये इनिशिएटिव शुरू किया तो हमारे पास फंड्स की भी शॉर्टेज थी, पर हम लोगों ने इनिशिएट किया। एक डिजिटल स्टूडियो हमने ओपन किया, कई लोगों ने हमें सपोर्ट किया, टेक्नोलॉजी की सपोर्ट मिली हमारे को, काफ़ी एक्सपर्ट्स आए, कई टीचर्स ने हमारे को अपनी फ्री सर्विसेज ऑफर करी, कईयों को हमने पैसे दे के भी you know higher किया और उनको से रिकॉर्ड कराए। तो सारे तरह के हमने फेजेस देखे, पर मुझे हमेशा ये लगता है कि अगर आप अच्छा काम करना चाहते हैं तो आपको सपोर्ट मिलती हैं। हो सकता है शुरुआत में ना मिलें पर लॉन्ग रन में मिलती हैं। हम लोग आज भी चाहते हैं, हमारे बहुत सारे ऐसे स्ट्रीम्स हैं जहाँ पर कोर्सेज हैं जिनमें अभी हम रिकॉर्ड नहीं कर पाए हैं, तो हम definitely we would welcome teachers, education institutes and other players to come and support us so that हम कॉम्प्रिहेंसिव दे पाएँ। जितना ज़्यादा हम हम लोग बिजनेस कम्युनिटी के लिए, स्टूडेंट्स के लिए, यूथ के लिए। एक और इशू है, कई लोग जो एम्प्लॉयमेंट में चले गए, गलत चले गए, अब वो अपना रोल चेंज करना चाहते हैं, तो उनको अपस्किलिंग की ज़रूरत है। तो उस तरह के प्रोग्राम्स भी हम आने वाले समय में लॉन्च करेंगे, ग्रेजुअली हम बढ़ रहे हैं।
यानी Devalya Education जो है वो सिर्फ और सिर्फ यूथ की परेशानियों को दूर नहीं कर रहा है, उनकी भी परेशानी दूर होगी Devalya Education के जरिए, जो कि अब उस जॉब तक पहुंच चुके हैं जहां उन्हें सक्सेस नहीं मिल रही है, लेकिन चूंकि सिर्फ जीविकोपार्जन करना है, जीवन व्यतीत करना है, इसलिए शायद उस फील्ड में बने हुए हैं।
यस।
तो Devalya Education एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो कि डिजिटली आपके घर तक, आपके मोबाइल तक, आपके हाथ तक पहुंचता है और इसके बाद आपसे जुड़ी हुई जो भी एजुकेशन से जुड़ी हुई, जॉब से जुड़ी हुई, स्किल से जुड़ी हुई, करियर से जुड़ी हुई जिस तरीके की परेशानी है वो ये दूर करता है। जिस तरीके की बात अभी शिवजी कह रहे थे कि इस तरीके के जो स्टेप्स हैं, जो कदम हैं, वो उठाने की ज़रूरत निश्चित तौर पर हमारे देश में भी है, क्योंकि बेरोजगारी भारत देश का सबसे बड़ा संकट है। हम शायद विकसित देशों में, शायद डेवलप जो कंट्रीज है उनसे इसी एक बड़े मामले में पीछे रह जाते हैं कि हमारे यहाँ रोजगार की अवसर उस तरीके से उपलब्ध नहीं होते। शिवजी, एक चीज़ और मैं समझना चाहूँगी जो कि मेरा अपना व्यक्तिगत प्रश्न है। आ, हमारे बच्चे यहाँ पढ़ते हैं, हमारे बच्चे यहाँ पर जो भी तैयारी करते हैं, जिस तरीके से भी काम करते हैं, लेकिन वो जॉब के लिए विदेशी ज़मीन को चुनते हैं। अमेरिका देख लीजिए, IT के फील्ड में वहाँ सबसे ज़्यादा भारतीय हैं, साइंटिस्ट वहाँ सबसे ज़्यादा भारतीय हैं। क्या कमी यहाँ रह जाती है एजुकेशन स्किल पूरी होने के बाद? आखिर क्यों बच्चे जो है विदेशी ज़मीन की ओर आकर्षित होते
देखिए, मैं एक बात कहना चाहता हूँ। पहली बात तो ये कि समय बदल रहा है। इंडिया अब आज से 20 साल पहले वाला इंडिया नहीं रह गया।
हैं? बिल्कुल बिल्कुल।
इनफैक्ट आज अगर मैं तो गुड़गांव में रहता हूँ, यहाँ देखता हूँ कितने फॉरेनर्स लोग हैं जो फॉरेन एजुकेशन लेके इंडिया में आए हैं और यहाँ पर रह रहे हैं गुड़गांव में, और हमारे इंडिया का जो ब्रेन ड्रेन होता रहा है वो रुका है। काफ़ी सारे लोग इंडिया से इंडिया में वापस आ रहे हैं इंडियंस। वहाँ लोग क्यों जाते रहे हैं? क्योंकि फैसिलिटीज़ बहुत बेटर हैं, उनको अपना टैलेंट डेमोन्स्ट्रेट करने के लिए अच्छे कॉम्पनसेशन मिलते रहे हैं, प्लस एनवायरनमेंट मिलता रहा है। But things are changing now. तो मुझे उम्मीद है, मैं बड़ा आशावादी व्यक्ति हूँ, तो और जिस तरह के इनिशिएटिव, हज़ारों इनिशिएटिव्स हज़ारों लोग मिलके ले रहे हैं, और हम लोग डायरेक्टली और इनडायरेक्टली, कुछ लोग सरकारों के साथ मिलके, कुछ पर्सनली अपने लेवल पे कर रहे हैं। और बहुत सारे यूथ में अभी कई ऐसे इंसिडेंट्स हुए हैं जिनमें लोगों ने बड़ी बड़ी पैकेजेस छोड़ के स्मॉल स्मॉल इनिशिएटिव्स लिए हैं।
इंडिया इंडिया की तरफ रुक के
तो मुझे लगता है कि हम हम बेहतर
ब्रेन ड्रेन में कमी आई है पिछले कुछ सालों में।
कमी आई है और प्लस अवेयरनेस बढ़ रही है और काफ़ी सपोर्ट आ रहा है, पर क्योंकि प्रॉब्लम बहुत बड़ी है इसलिए समय लग रहा है।
जी
तो मुझे उम्मीद है कि आने वाले कुछ सालों में हम लोग भी फिनलैंड की तरह बात करेंगे, उस जैसे एजुकेशन सिस्टम हमारे इंडिया में दिखेगा, क्योंकि काफ़ी क्रिएटिविटी रिलेटेड वर्क है हमारे देश में और बढ़ रहा है।
बिल्कुल, आशावादी व्यक्तित्व आपको ज़रूर आगे बढ़ाता है। शिव जी से ये भी सीखने को मिल रहा है। जिस तरीके से आप कह रहे हैं कि स्टूडेंट्स आपके साथ जुड़ सकते हैं, बातचीत कर सकते हैं, कुछ ऐसे टीचर्स भी होते हैं जो कि ये चाहते हैं कि वो इस तरीके का काम करें या इस जो काम आप कर रहे हैं वो समाज के लिए करें, देश के लिए करें। टीचर्स आपसे कैसे कॉन्टैक्ट करें, कैसे आपकी फैकल्टी का हिस्सा बने?
देखिए, वो हमारे को कांटेक्ट कर सकते हैं। हम लोगों के पास ऑलरेडी हंड्रेड प्लस टीचर्स की टीम है और उसमें से काफ़ी लोगों ने वॉलेंटियर हम लोगों को ज्वाइन किया है इनिशिएटिव को देख के। सो मैं जो भी टीचर जिस भी डोमेन में हो और जो भी स्किल कोई कैरी करता है, और मैं तो यहाँ तक भी बोलना चाहता हूँ, कई लोग जो टीचिंग प्रोफेशन में नहीं है पर फिर भी कोई ना कोई ऐसी स्किल है जो लोगों तक पहुँचाना चाहते हैं, तो हमारे स्टूडियो, हमारे प्लेटफॉर्म अवेलेबल हैं उनके लिए, and we are more than happy उनको वेलकम करने के लिए कि वो आएँ, अपनी स्किल्स को रिकॉर्ड करें। क्योंकि मैं रिकॉर्डिंग इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि एक बार लेक्चर रिकॉर्ड हो जाता है तो वो सालों साल तक लोगों के बेनिफिट के काम आता है। तो मैं डेफिनेटली चाहूँगा कि वो हमारे devalya online के थ्रू, हमारे facebook के थ्रू, हमारे कॉन्टैक्ट नंबर्स उस पर हैं, हमसे संपर्क करें और हमारे स्टूडियोज़ उनके लिए अवेलेबल हैं और हम लोग बहुत खुश होंगे ये जान के कि हम कुछ और चीज़ें ऐड कर पाए। हम लोग, मैं आपको एक और बताता हूँ कि हम लोगों ने करीब 16 तरह के डिफरेंट वर्टिकल्स व्हाट्सएप ग्रुप भी बनाए हुए हैं, अलग अलग स्किल्स के लिए अलग अलग, और करीब करीब उसमें सत्तर अस्सी लोग एक एक ग्रुप के अंदर हैं। तो यहाँ तक कि एक टीचर्स क्लब है हमारा, ऐसे ही हमारा प्रोफेशनल क्लब है, बिजनेस क्लब है, सोशल क्लब है, हम लोगों ने कुकरी क्लब भी बनाया हुआ है, हम लोगों ने हेल्थ क्लब भी बनाया हुआ है। सो वो एक अदर इनिशिएटिव्स हैं जिसके थ्रू लोग हमसे जुड़ सकते हैं और हम चाहते हैं कि उनको हम डिजिटल करके और तब लोगों तक पहुँचाएँ।
ज़्यादा से ज़्यादा पहुँचे। देखिए, अगर आप युवा हैं, अगर आपको ये लगता है कि आपकी स्किल कैसे डेवलप हो, कैसे आप अपने करियर की ओर बढ़े, कैसे आप जॉब तक पहुंचे, तो निश्चित तौर पर Devalya Education वो प्लेटफॉर्म है जो आपके लिए खुला है और फ्री ऑफ कॉस्ट खुला हुआ है। लेकिन वो अध्यापक जो समाज से जुड़ना चाहते हैं, जो समाज के लिए कुछ करना चाहते हैं, उनके लिए भी Devalya Education का प्लेटफॉर्म, दरवाजे उनके लिए खुले हुए हैं। निश्चित तौर पर आप वेबसाइट पर जाइए, आप facebook, Twitter के जरिए भी Devalya Education से जुड़ सकते हैं। आइए अब जरा कार्यक्रम के अंतिम चरण में पहुंचते हैं और शिव जी से ये जानते हैं कि digital platform कितना कारगर है इस तरीके की इनिशिएटिव लेने के लिए, इस तरीके के स्टेप्स उठाने के लिए और हर छोटी से छोटी जगह पहुंचने के लिए। आपने digital platform इसीलिए चुना ताकि लोग को फिजिकली उनको प्रेजेंस ना उपस्थित ना होना पड़े, बस वो सीधे तौर पर अपने मोबाइल के जरिए, अपने हाथ में हैंडसेट के जरिए वहां तक पहुंच चुके हैं। कितना कारगर लगता है Digital platform?
आज के समय में बहुत कारगर है। एक जगह से दूसरी जगह जाना बड़ा मुश्किल काम है, ट्रैवलिंग कॉस्ट इन्वॉल्व है, बाकी और फैसिलिटीज़ इंश्योर करनी पड़ती हैं। हमारे देश में बहुत अच्छे टीचर्स हैं पर कम संख्या में हैं, तो सबको अच्छे टीचर्स और अच्छी अच्छी नॉलेज एजुकेशन का फ़ायदा मिले, इसके लिए digital is the only way. क्योंकि बच्चों के हाथों में स्मार्टफोन्स हैं, हमारे यहाँ इंटरनेट की सुविधा है और देश तरक्की तो कर ही रहा है हर तरह से, तो आज एक एक गांव तक हम लोग अपने वीडियोस पहुंचा सकते हैं। अदरवाइज़ फिजिकली ये काम करना बड़ा मुश्किल है, बहुत मुश्किल है, बहुत ज़्यादा रिसोर्सेज लगेंगे। तो एक तो कॉस्ट इफेक्टिव है Digital, दूसरा हमारे लिए आज की डेट में एनवायरनमेंट सेट है, लोगों में अवेयरनेस है, और तीसरा वो लिमिटेड जो टीचर्स हैं, क्वालिटी टीचर्स। फॉर एग्जांपल एक मैथ्स का टीचर है, आउटस्टैंडिंग टीचर है, बट वो एक एक शहर के एक कोने में पढ़ा रहा है, अगर उसके लेक्चर्स रिकॉर्ड हो जाएं तो पूरे देश को उसका बेनिफिट मिलेगा।
बिल्कुल उसका फायदा मिलेगा।
क्योंकि हम कहीं ना कहीं काफ़ी सारे लोग सफ़रर हैं इस चीज़ के कि हमारे को राइट टीचर नहीं मिले या राइट इंटेंशन वाले नहीं मिले, तो डिजिटली और आजकल के संदर्भ में हम लोग पहुंच सकते हैं और हम पहुंच भी रहे हैं।
कहा यह भी जाता है कि अगर आपका शिक्षक अच्छा है तो आपका जीवन निश्चित तौर पर अच्छा हो जाएगा। शायद वैसे ही कुछ हिंट शिवजी देना चाहते हैं जो कि मैं समझ पाई हूँ। Digital platform एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो जिसके लिए कि आपको बहुत ज़्यादा परेशानी उठाने की ज़रूरत नहीं है, बहुत ज़्यादा खर्च करने की ज़रूरत नहीं है। शिवजी ने वो प्लेटफॉर्म इसलिए भी चुना क्योंकि हर शख्स के हाथ में आज स्मार्टफोन है, हर शख्स मोबाइल इंटरनेट की दुनिया से जुड़ा हुआ है। इसलिए भी ये ज़रूरी है कि कोई सरल से सरल उपाय चुनकर उन तक पहुंचने का प्रयास हो। ऐसा ही प्रयास Digital Education ने किया है, ऐसा ही प्रयास Devalya Education और शिवजी ने किया है। जिस तरीके से डिजिटल इंडिया की बात सरकार करती रही है या प्रधानमंत्री जब शासन में आए तब से करते रहे हैं, क्या सरकार को भी आपने अपने इस इनिशिएटिव के बारे में, अपने इस बड़े स्टेप के बारे में कोई जानकारी दी है? वहां से कभी आपको कोई सहयोग मिला हो या कभी कोई अप्रिसिएशन मिला हो, इस तरीके की कोई बात?
आ, सरकार को हमने संपर्क नहीं किया अभी तक। आ, आ, हम लोगों को रिसेंटली टाइम्स ऑफ इंडिया ने रिकॉग्नाइज़ किया है। उन लोगों ने हम लोगों को एजुकेशन 2018 का एजुकेशन आइकॉन अवार्ड रिसेंटली हम लोगों को मिला है। बट ये सारा इनिशिएटिव हम अपने लेवल पे कर रहे हैं। इसके पीछे एक और कारण या मेरी अपनी परसेप्शन है कि मैं स्पीड से काम करना चाहता हूँ और, और इसलिए ये पूरा सेल्फ फंडेड है। तो सरकार तक अभी हम नहीं पहुँचे हैं। हमने सोचा पहले अपने लेवल पे हम अच्छे से इसको आगे ले जाएं और फिर डेफिनेटली जहाँ हेल्पिंग हैंड्स की ज़रूरत होगी लेटर ऑन हो सकता है कि हम सरकार तक पहुँचने में जो एफर्ट बचाना चाहते हैं, कल हो सकता है सरकार हमारे तक आए।
सरकार आप तक पहुंचे। बहुत शुभकामनाएं। उम्मीद यही है कि सरकार जरूर आप तक पहुंचेगी। देखिए, इस तरीके के इनिशिएटिव्स की आज हमारे समाज में ज़रूरत है। हमारे देश को ऐसे लोगों की ज़रूरत है जो कि एम्प्लॉयमेंट, स्किल और करियर को लेकर कॉन्शियस हों, उसके लिए संजीदा हों, उसके लिए परेशान हो, क्योंकि देश का भविष्य ये युवा है और अगर ये युवा ही कंफ्यूज होगा, अगर ये युवा ही परेशान होगा, तो शायद हमारे देश का भविष्य कुछ और ही होगा। भारत एक ऐसा देश है जो कि ज़्यादा युवाओं का देश विश्व पटल पर माना जाता है, विश्व मंच पर माना जाता है। और आज ज़रूरत है स्किल की, आज ज़रूरत है आ, किसी तरीके से डेवलप होने की, किसी तरीके से जॉब तक पहुंचने की, क्योंकि देश का विकास तभी संभव है। बहुत सराहनीय प्रयास है Devalya Education का, हम आपको बहुत बधाई देते हैं और भविष्य के लिए ढेरों शुभकामनाएं देते हैं। फिलहाल शिव जी को और Devalya Education को ढेरों शुभकामनाएं। सरकार भी इन्हें अप्रिशिएट करे, इन्हें इनसे संपर्क करे, इस तरीके का काम करने वालों के लिए ऐसे प्लेटफॉर्म प्रेरणा का काम करते हैं। फिलहाल आज के लिए इतना ही, धन्यवाद, नमस्कार।